तो दर्दनाक सडख हाथसे में पांच लोगों की मौत होई और वहीं एक गंभी रूप से घायल है खबरों में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जोलान की जहां सियम योगी आदितनाथ आज दोरे पर जाएंगे मगरोल इस्त पीटीसी सेंटर का सियम योगी आदितनाथ शुबारंब करेंगे और इसको लेकर प्रिशासनिक अधिकारियों ने तैयार याँ पूरी कर ली है वही शनिवार को एडिजी जोन कानपुर ने पुलिस अधिकारियों के साथ ब्रीफिंग की और उन्हें नर्देश दिये कि किसी प्रकार की सुरक्षा में कोई चूप ना हूँ प्रिश्ट्रिक्षन विद्याले मांग रोल में मानिये मुख्यमंत्री जी का आग्मन होगा इसमें कारक्रम एक बचकर पच्शीस मिनट पर यहां आने का है बैरक्स हैं और यहां जो बिल्डिंग्स बनी हैं जो विवस्थाएं हैं उनके देखा जाएगा और इसके बाद इसमें आज यहां 800 आरक्षियों को डिप्लॉई किया गया है इसके साथ तीन सो सब इंस्पेक्टर तीन कंपनी पी एसी छे एडिशनल एस पी और पच्छिस स जो उसके साथ एंटी सेबोटाज टीम और जो विशेश प्रसिक्षित जो कमांडोस की टीम है उनको भी लगाया गया है तो सीम योगी आदितनात आज जलॉन के दौरे पर रहेंगे जहां वो पी टी सी सेंटर का शुबारंब करेंगे सीम योगी के दौरे को लेकर प्रिशासन पूरी तरीके से तयार है सभी तयारियों को पूरा कर लिया गया है उसके साथ ही सुरक्षा के भी कड़े इंतर्जामात किये गए है आज एक दिवसी दौरे पर जलॉन जाएंगे सीम योगी आदितनात और पी टी सी सेंटर का शुबारंब करेंगे तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जलॉन की जहां कारिक्रम इस्थल पर सभी तयारियां पूरी कर ली गई है बतादें कि शनिवार को एडी जी जोन कानपूर ने पुलिस सदिकारियों के साथ ब्रीफिंग की थी और उन्हें निर्देश दिये थे कि किसी प्रकार की सुरक्षा में कोई चूक ना हूँ प्रशासन पूरी तरीके से तयार है सीम योग्याद इतनात के दौरे को लेकर और आज पी टी सी सेंटर की सौगात जलॉन को देंगे सीम योग्याद इतनात झाल झाल